नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल ज्ञान री बातां, मैं सविता। आज इस वीडियो में हम राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस पर निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल ज्ञान री बातां को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। हम में से हर व्यक्ति किसी न किसी रूप में उपभोक्ता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार कोई व्यक्ति जो अपने उपयोग के लिए सामान खरीदता है वह उपभोक्ता है। आज उपभोक्ता जमाखोरी, कालाबाजारी, मिलावट, अधिक दाम, कम नापतोल इत्यादि संकटों से घिरा है। उपभोक्ता क्योंकि संगठित नहीं है, इसीलिए हर जगह ठगा जाता है। इसीलिए उपभोक्ता को जगना होगा और खुद को इन संकटों से बचाना होगा। बहुत कम उपभोक्ता जानते होंगे कि उनके क्या अधिकार हैं। भारत में 24 दिसंबर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि उपभोक्ताओं को शोषण से बचाने के लिए 24 दिसंबर 1986 को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया गया। भारत में इसकी शुरुआत 2000 से हुई। ये दिन इसीलिए मनाया जाता है ताकि उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक किया जा सके और इसके साथ ही अगर वो धोखाधड़ी, कालाबाजारी, घटतौली आदि का शिकार होते हैं तो वो इसकी शिकायत कर सके। उपभोक्ताओं के अधिकार, जीवन एवं संपत्ति के लिए हानिकारक सामान और सेवाओं की बिक्री के खिलाफ सुरक्षा का अधिकार, खरीदी गई वस्तु की गुणवत्ता, मात्रा, क्षमता, शुद्धता, स्तर और मूल्य जैसा भी मामला हो के बारे में जानकारी का अधिकार, ताकि उपभोक्ताओं को गलत व्यापार पद्धतियों से बचाया जा सके। जहां तक संभव हो उचित मूल्यों पर विभिन्न प्रकार के सामान तथा सेवाओं तक पहुंच का आश्वासन। उपभोक्ताओं के हितों पर विचार करने के लिए बनाए गए विभिन्न मंचों पर प्रतिनिधित्व का अधिकार, अनुचित व्यापार पद्धतियों या उपभोक्ताओं के शोषण के विरुद्ध निपटान का अधिकार, सूचना संपन्न उपभोक्ता बनने के लिए ज्ञान और कौशल प्राप्त करने का अधिकार, अपने अधिकार के लिए आवाज़ उठाने का अधिकार। किसी व्यापारी द्वारा यदि उपभोक्ता को हानि हुई है, खरीदे गए सामान में यदि कोई खराबी है, किराए पर ली गई सेवाओं में कमी पाई गई है, विक्रेता ने आपसे प्रदर्शित मूल्य से अधिक मूल्य लिया है तो वो इसकी शिकायत कर सकता है। इसके अलावा अगर किसी कानून का उल्लंघन करते हुए जीवन तथा सुरक्षा के लिए जोखिम पैदा करने वाला सामान जनता को बेचा जा रहा है तो आप शिकायत दर्ज करवा सकते हैं।
शिकायत कहाँ की जाए? शिकायत कहाँ की जाए, यह बात सामान सेवाओं की लागत अथवा मांगी गई क्षतिपूर्ति पर निर्भर करती है। अगर यह राशि 20 लाख रुपए से कम है तो जिला फोरम में शिकायत करें। यदि यह राशि 20 लाख से अधिक लेकिन एक करोड़ से कम है तो राज्य आयोग के सामने, और यदि एक करोड़ रुपए से अधिक है तो राष्ट्रीय आयोग के सामने शिकायत शिकायत कैसे करें? उपभोक्ता द्वारा अथवा शिकायतकर्ता द्वारा शिकायत सादे कागज पर की जा सकती है। शिकायत में शिकायतकर्ताओं तथा विपरीत पार्टी के नाम का विवरण तथा पता, शिकायत से संबंधित तथ्य एवं सब कब और कहाँ हुआ आदि का विवरण। शिकायत में उल्लेखित आरोपों के समर्थन में दस्तावेज, साथ ही प्रमाणिक एजेंट के हस्ताक्षर होने चाहिए। इस प्रकार की शिकायत दर्ज कराने के लिए किसी वकील की आवश्यकता नहीं होती। साथ ही इस कार्य पर नाम मात्र न्यायालय शुल्क लिया जाता है। नए उपभोक्ता संरक्षण कानून से आपको होगा क्या फ़ायदा? आपके लिए अच्छी खबर है, हाल ही में तीन दशक पुराने उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 को बदल दिया गया है। इसकी जगह उपभोक्ता संरक्षण कानून 2019 ने ले ली है। नए कानून में उपभोक्ताओं के हित में कई कदम उठाए गए हैं, पुराने नियमों की खामियाँ दूर की गई है। नए कानून की कुछ खूबियों में सेंट्रल रेगुलेटर का गठन, भ्रामक विज्ञापनों पर भारी पेनल्टी और ई कॉमर्स फर्मों और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बेचने वाली कंपनियों के लिए सख्त दिशा निर्देश शामिल है। आइए नए उपभोक्ता संरक्षण कानून की कुछ खास बातों पर नज़र डालते हैं। कहीं से भी उपभोक्ता दर्ज करा सकता है शिकायत। उपभोक्ताओं की शिकायतें निपटाने के लिए जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर उपभोक्ता अदालतें, कंज्यूमर रिड्रेसल कमीशन है। नए कानून में क्षेत्राधिकार को बढ़ाया गया है। पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च के सह संस्थापक और प्रेसिडेंट एम आर माधवन ने कहा, चूँकि राज्य और राष्ट्रीय उपभोक्ता अदालतों के मुकाबले जिला अदालतों तक पहुँच ज़्यादा होती है, लिहाजा अब जिला अदालतें एक करोड़ तक के मामलों की सुनवाई कर सकेंगी। कानून में एक और बड़ा बदलाव हुआ है, अब कहीं से भी उपभोक्ता शिकायत दर्ज करा सकता है। उपभोक्ताओं के नज़रिए से यह बड़ी राहत है। पहले उपभोक्ता वहीं शिकायत दर्ज करा सकता था जहाँ विक्रेता अपनी सेवाएँ देता है। ई कॉमर्स से बढ़ती खरीद को देखते हुए यह शानदार कदम है। कारण है कि इस मामले में विक्रेता किसी भी लोकेशन से अपनी सेवाएँ देते हैं। इसके अलावा कानून में उपभोक्ता को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी सुनवाई में शिरकत करने की इजाज़त है। इससे उपभोक्ता का पैसा और समय दोनों बचेगा। कंपनी की जवाबदेही तय की गई है। मैन्युफैक्चरिंग में खामी या खराब सेवाओं में अगर उपभोक्ता को नुकसान होता है तो उसे बनाने वाली कंपनी को हर्जाना देना होगा। मसलन मैन्युफैक्चरिंग में खराबी के कारण प्रेशर कुकर के फटने पर उपभोक्ता को चोट पहुंचती है तो उस हादसे के लिए कंपनी को हर्जाना देना पड़ेगा। पहले कंज्यूमर को केवल कुकर की लागत मिलती थी, उपभोक्ताओं को इसके लिए भी सिविल कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता था। मामले के निपटारे में सालों साल लग जाते थे। इस प्रावधान का सबसे ज़्यादा असर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर होगा। कारण है कि इसके दायरे में सेवा प्रदाता भी आ जाएंगे। मुकेश जैन एंड एसोसिएट्स के संस्थापक मुकेश जैन कहते हैं कि प्रोडक्ट की जवाबदेही अब मैन्युफैक्चरर के साथ सर्विस प्रोवाइडर और विक्रेताओं पर भी होगी। इसका मतलब है कि ई कॉमर्स साइट खुद को एग्रीगेटर बताकर पल्ला नहीं झाड़ सकती है। ई कॉमर्स कंपनियों पर कसा है शिकंजा। ई कॉमर्स कंपनियों पर डायरेक्ट सेलिंग पर लागू सभी कानून प्रभावी होंगे। दिशा निर्देश कहते हैं कि अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील जैसे प्लेटफॉर्म को विक्रेताओं के ब्यौरे का खुलासा करना होगा। इनमें उनका पता, वेबसाइट, ईमेल इत्यादि शामिल है। ई कॉमर्स फर्मों की भी जिम्मेदारी होगी कि वे सुनिश्चित करें कि उनके प्लेटफॉर्म पर किसी तरह की नकली उत्पादों की बिक्री न हो। अगर ऐसा होता है तो कंपनी पर पेनल्टी लगेगी। यह कदम इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर नकली उत्पादों की बिक्री के मामले पर अलग रेगुलेटर बनाने का प्रस्ताव। कानून में central consumer protection authority CCPA नाम का केंद्रीय रेगुलेटर बनाने का प्रस्ताव है। यह उपभोक्ता के अधिकारों, अनुचित व्यापार व्यवहार, भ्रामक विज्ञापन और नकली उत्पादों की बिक्री से जुड़े मसलों को देखेगा। जय हिंद, जय भारत।